हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। मैंने अपने आज के इस वीडियो में BPSC Previous year science का क्वेश्चंस लेकर आया हूँ और जो तीन पार्ट्स में होगा। तो ये पहला पार्ट है जो प्रीवियस ईयर लास्ट दस साल का जो भी BPSC में पूछा है साइंस क्वेश्चन, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से, वो मैं सारे क्वेश्चंस आपको कवर करूँगा इस वीडियो के थ्रू। तो सबसे पहले हम देखते हैं, पहला क्वेश्चन है, सौर विकिरण निम्न में से किस परास में दिखता है? तो सौर विकिरण दिखता है आपका 400 से लेकर और 700 एनएम परास में दिखता है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, खनिज क्या है? तो खनिज एक अकार्बनिक ठोस है। अकार्बनिक ठोस यानी बहुत सारे चीज़ मिक्स रहते हैं, ठीक है, इसीलिए यह एक अकार्बनिक ठोस है। क्वेश्चन नंबर तीन, तीन है कि एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी प्राकृतिक तत्व में। एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो प्राकृतिक तत्व में। क्वेश्चन नंबर चार, चार है, खाने का नमक सोडियम क्लोराइड, ठीक है, सोडियम क्लोराइड किससे बनता है? तो सोडियम क्लोराइड किससे बनता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से क्या बनता है? सोडियम क्लोराइड बनता है। ठीक है, देखिए अम्ल कैसे, इसे पीएच मान से पहचान में आता है, ठीक है ना। पीएच जो वैल्यू होता है उसमें सात से अगर कम होता है किसी का वैल्यू, ठीक है, तो वो अम्ल होता है, और सात से अधिक होता है वो क्या होता है? क्षार होता है। ठीक है, तो मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से खाने का नमक यानी सोडियम क्लोराइड बनता है। ठीक है दोस्तों, कभी-कभी क्वेश्चंस में खाने के नमक में इसका रासायनिक नाम पूछ देता है, ठीक है ना, कि खाने का नमक का आ, नमक का रासायनिक नाम क्या है, तो सोडियम क्लोराइड। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> क्वेश्चन नंबर फाइव, पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं को क्या कहते हैं? तो जो पौधे नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उसको हम हेलोफाइट्स कहते हैं। क्या? हेलोफाइट्स। देखिए हाइड्रोफाइट्स जो पानी में उगते हैं, ठीक है, जो पानी में उगते हैं उसको क्या बोलते हैं? हाइड्रोफाइट्स। एक है जीरोफाइट, तो जीरोफाइट किसमें? जो मरुस्थलीय क्षेत्र में उगते हैं, जो मरुस्थलीय क्षेत्र में, ठीक है ना, मरुस्थलीय, ठीक है, जो मरुस्थलीय क्षेत्र में जो पौधे उगते हैं उसको जीरोफाइट्स, और हेलोफाइट्स अपना क्या हो जा रहा है, तो नमक युक्त मिट्टी में, और हाइड्रोफाइट्स पानी, ठीक है ना, जल में।
क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं अब, पर्यावरण किससे बनता है? तो पर्यावरण बनता है और इनमें सभी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए ये जलीय घटकों से बनता है, भू आकृतिक घटनाओं घटकों से और अजैव घटकों, तीनों को मिलाकर बनता है तो पर्यावरण, ठीक है, इसका इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। क्वेश्चन नंबर सेवन, संवहनी यानी कि वैस्कुलर पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है? तो <clears throat> संवहनी पौधों में पानी, देखिए पानी ऊपर किससे जाता है, पौधा कौन है? संवहनी है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जाइलम। देखिए और <clears throat> देखिए ये पानी कह रहा है तो इससे एक ट्रिक बता रहे हैं, उससे आप हमेशा देखिए क्वेश्चंस आते रहते हैं कि जाइलम, जाइलम यानी कि जल, ठीक है ना, ज से है, ज से ये भी है ज, जाइलम से जल यानी कि पानी ऊपर ले जाता है। ऐसे ही एक है फ्लोएम, ठीक है ना, फ्लोएम टिश्यू, टिश्यू से इसमें क्या आता है, फूड जाता है, क्या जाता है, फूड, ठीक है। तो जब अगर फूड की बात करेगा तो फ्लूइड किससे जाता है, फ्लोएम टिश्यू से जाता है, ठीक है। और जब जल की बात कर रहा है तो किससे, जाइलम टिश्यू से जाता है, ठीक है ना। Next question, question number eight, eight है कि <clears throat> पौधों का, पौधों का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पर्ण। पौधों का जो पर्ण भाग होता है वही फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सहज प्रणाली का परिवर्धन निम्न में से कौन सा है? सहज प्रणाली, तो सहज प्रणाली का परिवर्धन हो जाएगा प्रणाली की स्वपोषी क्रिया। आंसर हो जाएगा प्रणाली की स्वपोषी क्रिया, सहज प्रणाली परिवर्धन, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। <clears throat> दस है जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? ठीक है, जेनेटिक्स की बात कर रहा है, निम्नलिखित में से किसका अध्ययन? तो जेनेटिक्स से अध्ययन होता है अनुवांशिकता और विचरण का, ठीक है। अनुवांशिकता की बात कर रहा है, यानी कि पिता से पुत्र में, पुत्र से उसके पुत्र में ये जो जनन जीन जाता है वही जेनेटिक्स है, अनुवांशिकता और विचरण, ठीक है। अब है ग्यारह नंबर, मेंडेल। मेंडेल का अनुवांशिकता सिद्धांत किस पर आधारित है? देखिए ये भी अनुवांशिकता की बात हो रही है कि मेंडेल का जो अनुवान अनुवांशिकता सिद्धांत है किस पर आधारित है, तो ये है लैंगिक जनन। इसका आंसर हो जाएगा लैंगिक जनन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह है, भ्रूण किसमें मिलता है? भ्रूण किसमें मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बीज में। भ्रूण किसमें मिलता है? बीज में। प्रकाश संश्लेषण होता है, तो प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? ये हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है, पत्तों में होता है जो क्लोरोप्लास्ट, उसके थ्रू प्रकाश संश्लेषण होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह, लैंगिक जनन से आनुवांशिक विचरण कैसे होता है? अभी लैंगिक जनन के बारे में भी बताए थे क्वेश्चन, फिर आ गया अनुवांशिक विचरण कैसे होता है। तो लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण जो होता है वो जीन के सम्मिश्रण यानी कि ब्रीडिंग से भी होता है, क्रोमोसोम में बदलाव से भी होता है और जीन के मिश्रण यानी कि शफलिंग से भी होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी से होता है। फिर क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन द्वारा स्थापित भारत के लिए कार्यक्रम आवाहन, ठीक है, आवाहन किसके प्रतिरोध के लिए कार्यरत है? देखिए बिल और माइक्रोसॉफ्ट के जनक ऑफ बिल, बिल गेट्स, ठीक है ना, और उनकी पत्नी मेलिंडा गेट्स, ठीक है। तो इनका भारत में एक फाउंडेशन है, बिल एवं मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन, इनके द्वारा जो स्थापित है उसमें किस कार्यक्रम यानी कि आवाहन जो कार्यक्रम है किसके प्रतिरोध के लिए चलाया जा रहा है? तो ये है और एच आई वी एड्स के लिए, ठीक है, एच आई वी एड्स रोकने के लिए और ये फाउंडेशन काम करता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, रडार का, रडार का आविष्कारक कौन था? ठीक है, रडार ये देखिए आर ए डी ए आर, देखिए इसका कभी-कभी फुल फॉर्म भी पूछ देता है, ठीक है ना, यानी कि आर से हो जाएगा रेडियो, डी से हो जाएगा डायरेक्शन एंड, ठीक है, और आर से फिर रेंजिंग, क्या जाएगा रेंजिंग, यानी रेडियो डायरेक्शन एंड रेंजिंग, ठीक है। चलिए इसका आविष्कारक, तो इसका आविष्कारक हो, हो जाएंगे रॉबर्ट वाटसन। कौन है? रॉबर्ट वाटसन। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सेवनटीन है, इनमें से रक्त दाब का मापक ब्लड प्रेशर, ठीक है, ब्लड प्रेशर का जो मेजरमेंट करने वाला जो यंत्र होता है उसका नाम बताना है कि उसका क्या नाम है। तो उसका नाम हो जाएगा स्पाइग्नोमीटर। इसका नाम है क्या? स्पाइग्नोमीटर। <clears throat> देखिए स्फेरोमीटर, ये जो स्फेरोमीटर है ये धरातल की वक्रता की माप करता है। किसका? धरातल की वक्रता की माप। एनीमोमीटर, ठीक है, एनीमोमीटर ये वायु वेग का माप कर इससे किया जाता है। एनीमोमीटर से किसका? वायु वेग, ठीक है, वायु वेग, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ भी लिख दे रहे हैं धरातल की वक्रता, ठीक है। और ए मीटर, ए मीटर किसका होता है? विद्युत धारा का। इसे क्या मापा जाता है? विद्युत धारा, ठीक है दोस्तों। Next question, question number eighteen, question number eighteen है, निम्नलिखित में से किस विटामिन से कोबाल्ट प्राप्त होता है? कोबाल्ट, तो <clears throat> कोबाल्ट प्राप्त होता है vitamin B twelve, B twelve से को, कोबाल्ट प्राप्त होता है, ठीक है। इसी में हम देखते हैं जैसे विटामिन बी सिक्स है, तो बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन, ये क्या है? पायरिडॉक्सिन, ठीक है, इसको बोलते हैं पायरिडॉक्सिन। तो ये किसके थ्रू मिलता है? जैसे दूध, कलेजी, मांस खाने से। <clears throat> और देखिए बी सिक्स को ही बोलते हैं, नाम इसका क्या है? पायरिडॉक्सिन। ऐसे बी टू, ठीक है, तो बी टू का क्या हो जाता है? रिबो फ्ले, फ्लेमिन, रिबो, रिबो फ्लेमिन, ठीक है, बी टू को का नाम है रिबोफ्लेविन। और बी वन हो जाता है थायमीन, ये क्या है? थायमीन, ठीक है। तो नाम भी पूछता है कि थायमीन, तो कौन सा vitamin B one, pyridoxine B six, riboflavin B two. Next question, question number उन्नीस, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? देखिए खाना खाने से, ठीक है, कभी-कभी जो विषाक्त खाना हो जाता है वह खाने से, यानी कि मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्त, ठीक है, वो पेट में पॉइजन्स बन जाता है और उससे क्या होती है, कभी-कभी मृत्यु भी हो जाती है। तो इसमें जो अंग प्रभावित होता है वह अंग है यकृत। कौन सा अंग है? यकृत, ठीक है, यानी कि लीवर। तो <clears throat> इसमें क्या होता है कि यकृत द्वारा ही पित्त का स्रावण होता है और यकृत प्रोटीन में उपापचयन में भाग लेता है और विघटन के फलस्वरूप इसमें उत्पन्न विषैले अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कर देता है। जो अमोनिया बनता है किसमें? यूरिया में परिवर्तित कर देता है और जिससे ये यकृत प्रभावित हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया जाता है? विद्युत उत्पन्न करने के लिए, ठीक है, किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो ये धातु है यूरेनियम, यूरेनियम से विद्युत उत्पन्न किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोलक की कालावधि लोलक की कालावधि क्या है? तो लोलक की कालावधि है ये लंबाई के ऊपर, लोलक की जो लंबाई है उसके ऊपर ये निर्भर करता है, ठीक है ना। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये होता है T equal to two pi under root L by G, ठीक है ना, इसके ऊपर निर्भर करता है। यानी कि लोलक की लंबाई जितनी अधिक रहेगी उतनी ही तेजी से वह दोलन करेगा, ठीक है। लंबाई जितनी इसकी अधिक रहती है वह दोलन अधिक से तेजी से करता है। यानी कि लोलक की जब कालावधि कर रहा है तो किसके ऊपर निर्भर करता है? लंबाई के ऊपर, ठीक है। ल-, <clears throat> लंबाई के ऊपर ही वो दोलन करता है तो वहीं उसका कालावधि हो जाता है, ठीक है। सही है लोलक, ठीक है ना, ऐसे जाता है ऐसे आना, तो जो इसकी लंबाई होती है बस उसी के ऊपर ये निर्भर करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो <clears throat> ये इसका आंसर हो जाएगा उत्तर दिशा में, ठीक है। देखिए चुंबकीय जो सु-, सुई होती है ये दो साइड में, ठीक है, समझिए ये नॉर्थ और ये क्या हो गया साउथ, ठीक है ना। तो नॉर्थ और साउथ की तरफ ये क्या करती है, डिनोट करती है, ठीक है, इंडि-, इंडिकेट करती है नॉर्थ और साउथ की तरफ, क्योंकि दो पोल इसमें बनता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल एक चुंबक से, तो इसीलिए अगर सुई जब रहता, लगा रहता है तो एक नॉर्थ में और एक साउथ में ये संकेत करती है। अगला क्वेश्चन हो जाता है कि तेईस नंबर, श्वेत प्रकाश, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? श्वेत प्रकाश यानी कि जो सूर्य की किरण, ठीक है ना, श्वेत प्रकाश है सूर्य की किरण, तो वैसे ही श्वेत प्रकाश को नली में कैसे उत्पन्न करते हैं? तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा तंतु को गर्म करके, तंतु को गर्म करके श्वेत प्रकाश को नली में उत्पन्न किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, चौबीस है, महासागर में ऊंची जल तरंगे कैसे होती हैं? महासागर में देखिए जल तरंगे कैसे होती है, यानी कि देखिए कैसे बनती हैं जो जल तरंगे आते हैं। मा-, जब भी आप सागर के किनारे, महासागर के किनारे जाइएगा तो जो जल की जो तरंगे आती हैं वो कैसे बनती हैं, ठीक है, इसी की बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए चंद्रमा, भूकंप से, सूर्य से, तारों से और चंद्रमा, तो इसमें चंद्रमा से हो जाएगा। इसका कारण ये होता है कि पूर्णिमा के दिन महासागर में बृहद ज्वार भाटा आता है, ठीक है, ज्वार भाटा पूर्णिमा के दिन सबसे ज़्यादा आता है, जबकि सप्तमी और अष्टमी को, यानी कि जो सप्तमी और अष्टमी आता है, ठीक है, इसमें लघु ज्वार आता है। कैसा आता है? लघु ज्वार। लेकिन जैसे जिस दिन, अ, जो पूर्णिमा की रात होती है उस दिन पूर्णिमा के रात में इसका ज़्यादा असर दिखना, दिखता है, ठीक है, ज्वार भाटा का।
ज्वार भाटा का ज़्यादा असर दिखता है। एक देखिए होता क्या है कि चंद्रमा पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल को ज़्यादा प्रभावित करता है और चंद्रमा का ज्वारोत्पादन शक्ति जो होता है वो सूर्य की तुलना में लगभग 2.17 गुना अधिक होता है, ठीक है, 2.17 गुना अधिक होता है ज्वारानु ज्वारोत्पाद शक्ति चंद्रमा का सूर्य की तुलना में, जिसके चलते जल तरंगें समुद्र में उठती हैं। तो <clears throat> एक और भी है कि अगर आ, किसी दोस्त को अगर समुद्र के किनारे जल तरंगों का अगर लुत्फ़ उठाना है कि तो उनको ये पूर्णिमा और सप्तमी और अष्टमी इस दिन अगर आप जाएंगे समुद्र के किनारे तो आपको लहरें ज़्यादा दिखाई देंगी, ठीक है, ऊंची ऊंची लहरें आपको आपकी तरफ यानी कि कोना की तरफ समुद्र के एक साइड में आती दिखाई देंगी, ठीक है। अब <clears throat> क्वेश्चन नंबर 25, कमरे को ठंडा किया जा सकता है। तो कमरे को ठंडा किया जाता है संपीड़ित गैस को छोड़ने से कमरे को ठंडा किया जा सकता है, ठीक है। तो ये कमरे को ठंडा क्या है, जैसे एसी हो गया, ठीक है, कूलर हो गया, तो एसी में क्या संपीड़ित गैस रख रहता है, इसीलिए वो क्या होता है, कमरे को ठंडा किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को रंगों को अलग करने का क्या तरीका है? तो रंगों को अलग करने का तरीका है कि एक प्रिज्म से रंगों को अलग किया जा सकता है, ठीक है। देखिए ये रहा प्रिज्म, ट्रायंगल यानी त्रिभुज के आकार का, और यहाँ से ये श्वेत प्रकाश आती है, ठीक है, ये श्वेत प्रकाश आती है और यहाँ से टकराने के बाद, ठीक है, यहाँ से टकराने के बाद ये वर्णपट, इसको क्या बोलते हैं, वर्णपट, एक पर्दा है, ठीक है, वर्णपट, वर्णपट पर सातों रंगों में अपने ये विभाजित हो जाती हैं, ठीक है ना, इसी की बात कर रहा है यहाँ पे। तो <clears throat> अब ये हो जा रहा है आपका प्रिज्म, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य ग्रहण तब होता है जब, देखिए सूर्य ग्रहण की बात हो रही है कि सूर्य ग्रहण कब होता है, तो <clears throat> सूर्य ग्रहण होता है कि सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा बीच में हो, ठीक है ना, चंद्रमा बीच यानी कि देखिए ये रहा सूर्य, ठीक है, और बीच में आ जाता है चंद्रमा, और साइड में होता, और एक साइड होता है पृथ्वी, यानी कि पृथ्वी, सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आ जाता है तब सूर्य ग्रहण लगता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे छोटा दिन कब होता है? सबसे छोटा दिन कब होता है? तो ये 23 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है।
तेईस दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है, ठीक है। देखिए <clears throat> तो ये छोटा दिन हो गया। अब इसमें और सारे हैं, जैसे बड़ा दिन। अगर बड़ा दिन की बात कर रहा है कि बड़ा दिन कौन सा होता है, तो देखिए बड़ा दिन, सबसे बड़ा दिन, ठीक है, यहाँ तो सबसे बड़ा दिन हो जाएगा इक्कीस जून को, ठीक है। सबसे छोटा दिन तेईस दिसंबर, सबसे बड़ा दिन इक्कीस जून। अब देखिए एक है आपका इक्कीस मार्च और एक तारीख है बाईस सितंबर, बाईस सितंबर। ये दो दिन ऐसे हैं जहाँ पे रात और दिन बराबर होते हैं। रात दिन क्या होते हैं यहाँ पे? बराबर, इस डेट में। तो ये डेट पूछता है दोस्तों, आप डेट भी याद रखिएगा। बड़ा दिन किस? इक्कीस जून और इक्कीस मार्च और बाईस सितंबर को रात दिन आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, सोन सोने को घोला जा सकता है। सोना जो होता है उसको घोलने की बात यहाँ हो रही है कि घोला जा सकता है, तो ये है सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्लों के मिश्रण में इसको क्या किया जा सकता है, घोला जा सकता है, ठीक है। तो सोने को घोलने के लिए अम्लराज का निर्माण किया जाता है। ये जो सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक अम्ल है तो इसे अम्लराज का निर्माण किया जाता है, अम्लराज, और तब इसको <clears throat> घोला जाता है। तो देखिए सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four, nitric अम्ल एच एन ओ थ्री, ठीक है, होता है, और दोनों मिलता है तो अम्लराज का निर्माण होता है और इससे सोना घोलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। क्वेश्चन नंबर तीस, चूहे मारने का जहर, चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? तो ये बनता है पोटेशियम साइनाइड से। पोटेशियम साइनाइड से चूहे मारने का जहर <clears throat> बनता है। देखिए चूहे को मारने के लिए रेट्रोसाइड का उपयोग किया जाता है और जिसका निर्माण पोटेशियम और साइनाइड से किया जाता है। इसमें एक वर्ड आ रहा है, क्या चीज़? रेट्रोसाइड, ठीक है ना। रेट्रोसाइड का उपयोग किया जाता है। होता है क्या है रेट्रोसाइड, लेकिन इसमें क्या चीज़ का रहता है, तो पोटेशियम साइनाइड रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? हाइड्रोजन को जब हम जलाएंगे तो क्या बनेगा? तो ये बनता है पानी। देखिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एच टू, और देखिए ये अगर जलाते हैं तो उपस्थिति किसकी जरूरी है यहाँ पे? ऑक्सीजन की। तो जब ऑक्सीजन जलाते हैं, ठीक है, तो क्या बनता है? ऑक्सीजन हम जब जलाएंगे तो ये हो जाएगा एच टू ओ, ठीक है, एच टू ओ यानी कि हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन, ये हो जाएगा एच टू ओ जल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मायोग्लोबिन, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो मायोग्लोबिन में लोहा की धातु होती है। देखिए इसके केंद्रक में लौह परमाणु रहता है और दूसरा भाग ग्लोबिन जो पंचानवे परसेंट रहता है, यह रंगहीन प्रोटीन होता है। ठीक है, ये क्या है? प्रोटीन। कैसा? रंगहीन प्रोटीन, ठीक है ना, ये रंगहीन होता है। इसमें क्या होता है? लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्प्रीन कहाँ से मिलता है? स्प्रीन कहाँ से मिलता है? तो ये एक पेड़ से मिलता है। किससे? एक पेड़ से। लेटेक्स, और पेड़ का नाम है लेटेक्स, लेटेक्स, ठीक है, पेड़ का नाम है लेटेक्स। लेटेक्स से प्राप्त होता है। यह ज्वर, यह ज्वर देखिए ज्वर लगता है उसमें दिया जाता है ज्वर को दूर करने में, और जो शरीर, शरीर में जो वेदना होती है, दर्द और जैसे और शरीर पेन करता है, बॉडी दर्द करता है, उसमें भी दर्द निवारक के रूप में इसको एस्पिरिन को दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, पीतल में कौन सी धातुएँ हैं? पीतल में कौन, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछता है। तो पीतल में कौन कौन सी धातुएँ हैं? तो ये हो जा, इसमें हो जाता है तांबा और जस्ता, तांबा और जस्ता मिलके पीतल का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, पैंतीस है, अम्ल वर्षा होती है, अम्ल वर्षा होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कारखानों से। अम्ल वर्षा किससे होती है? कारखानों से। देखिए इसका मुख्य कारण है कि नाइट्रस ऑक्साइड है, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड है, ये भूरे लाल रंग की तीखी गंध वाली गैस होती है। रंग इसका नाइट्रस ऑक्साइड का क्या होता है? भूरा होता है, ठीक है, भूरे लाल रंग की होती है और काफ़ी गंदे गंध वाली गैस होती है। तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन सामान्य ताप पर अभिक्रिया नहीं करते हैं। देखिए नाइट्रोजन जो होता है ऑक्सीजन के साथ सामान्य ताप पर अभिक्रिया नहीं करते हैं, लेकिन जो औद्योगिक प्रतिष्ठानों से जो निकलता है तो ये उच्च तापमान पर क्या करते हैं? अभिक्रिया कर लेते हैं, और अभिक्रिया करने के बाद से यानी कि नाइट्रस, नाइट्रस ऑक्साइड नमी से मिलकर नाइट्रिक अम्ल बनता है और जो वर्षा के साथ पृथ्वी पर पड़ता है, और यही जो पृथ्वी पर पड़ता है वह अम्ल वर्षा कहलाती है। ठीक है, गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक का उपयोग किया जाता है? देखिए गेहूं की खेती के लिए उर्वरक कौन सा उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नाइट्रोजन। देखिए नाइट्रोजन, अब कोई भी खाद का अगर बोरा ला रहे हैं, ठीक है, एक पैकेट ला रहे हैं, तो इसमें दिया है नाइट्रोजन 46%, कितना? 46 यानी कि 46%। तो ये हो गया कि नाइट्रोजन खेती के लिए कौन सा उर्वरक, तो नाइट्रोजन।
देखिए <clears throat> भारत में जो उर्वरक का पैटर्न है, तो उर्वरक का पैटर्न है नाइट्रोजन, ठीक है, ये आपका हो जाएगा पोटेशियम, ये हो जाएगा पोटास, ठीक है, नाइट्रोजन पोटेशियम पोटास। तो इसमें क्या होता है, इसका एक रेशियो, रेशियो देखिए क्वेश्चंस भी बहुत पूछता है कि इसका रेशियो क्या होता है। तो इसका रेशियो होता है चार फोर, यानी कि चार अनुपात दो अनुपात एक के रेशियो में खाद डाला जाता है, ठीक है। भारत में ये खाद डालने का पैटर्न, ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन पूछता है, कभी रेशियो ही पूछ दिया है कई बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। जब वैद्युत, जब वैद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब जब जब वैद्युतिक ऊर्जा, वैद्युतिक ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा, ठीक है ना, और गति में जब बदलती है तो, तो इसमें तीस परसेंट ऊष्मा की हानि होती है, तीस परसेंट, ठीक है। विद्युत ऊर्जा जो है जब गति में, जैसे <clears throat> जब मोटर भी हो गया, कोई भी मोटर हो गया, ठीक है, या बाइक ही हो गया, जब वह गति में पकड़ता है, ठीक है ना, स्टार्ट करने के बाद गति में पकड़ता है, तो इसमें ऊष्मा की तीस परसेंट हानि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखते हैं। शक्कर का किण्वन, शक्कर का किण्वन से क्या बनता है? तो इससे इथाइल अल्कोहल बनता है, इससे इथाइल अल्कोहल। देखिए ग्लू, ग्लूकोज और फ्रक्टोज से बनी गन्ने की शर्करा जिसका आणविक सूत्र, तो जो शर्करा बनता है, शर्करा, ठीक है ना, ये क्या होता है, C twelve H twenty two और ओ इलेवन। देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये का, बहुत बार क्वेश्चन में ये फार्मूला ही पूछ दिया हुआ है, ठीक है, बहुत से एग्जाम में, तो आप इसको भी याद रखिएगा। तो आणविक सूत्र क्या हो जाता है शर्करा का, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, कि किण्वन से इथाइल अल्कोहल का, जब इसका किण्वन करते हैं, ठीक है, किण्वन से इथाइल अल्कोहल का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन उनतालीस, उनतालीस है कि जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है, एक पत्थर है उसको चांद की सतह से, ठीक है ना, चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है, तो उसमें क्या परिवर्तन हमको देखने को मिलता है, ठीक है। तो उसमें ये होता है ऑप्शन नंबर बी, इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बदलता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि एक बटा छः, ठीक है ना, वेट होता है, ठीक है। देखिए <clears throat> एक चीज़ और समझ लीजिए इसमें, कि जो वस्तु का भार होता है वह चाहे हम पृथ्वी पर रखें, चाहे चंद्रमा पर ले जाए, चाहे कहीं भी लेके जाए, तो भार बदल जाता है लेकिन द्रव्यमान नहीं बदलता है, ठीक है, द्रव्यमान हमेशा वही रहता है। तो क्वेश्चंस बहुत बार आया है, ठीक है, कि भार बदल जाएगा, द्रव्यमान नहीं बदलता है, द्रव्यमान बदलेगा कि नहीं बदलेगा, ऐसा क्वेश्चन दे देता है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस है कि आप एक लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट के फर्श पर आपके भार द्वारा लग रहा बल, देखिए लिफ्ट में है और लिफ्ट में जो भार आप फर्श पर जो बल लग रहा है, ठीक है, उसकी बात कर रहा है कि फर्श पर आपके भार द्वारा लग रहा बल क्या होता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो लिफ्ट के 9.1 मीटर प्रति स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय शून्य हो जाए। देखिए जैसे <clears throat> जैसे आप लिफ्ट में हैं, ठीक है, और लिफ्ट में के आप नीचे आ रहे हैं, ठीक है, तो लिफ्ट के नीचे आ रहे हैं तो जो अगर इस ये है लिफ्ट में त्वरण 9.8, ठीक है ना, ये गुरुत्वीय त्वरण है, यानी तो इसमें हो जाता है कि अगर इस रेशियो से आप नीचे आ जाते हैं तो आदमी का भार, ठीक है, चाहे कोई भी वस्तु रहती है उसका भार शून्य होता है, ठीक है। लेकिन जैसे आप लिफ्ट में ऊपर चढ़ते हैं तो भार क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? तो सुरक्षा फ्यूज में जो तार हम लगाते हैं वो छोटा सा पतला सा तार होता है, आप लोग देखे होंगे अपने घर में भी, ठीक है, कि सुरक्षा के कभी-कभी क्या होता है कि लाइट का जो इलेक्ट्रिक का वोल्टेज होता है वह एक एक बढ़ जाता है, ठीक है, तो बढ़ जाता है तो जो भी सुरक्षा उपकरण घर में है जैसे टीवी, फ्रिज, ये सब ख़राब ना हो, जले ना, इसके लिए फ्यूज़ लगाया जाता है। और वो फ्यूज फ्री और जो फ्यूज़ होता है किस तार का होता है, तो ये होता है, ये बनता है आपका टीन और शीशे का मिश्र, एक मिश्र धातु होता है, उसी से बनता है, ठीक है, ये जल्दी गल जाता है, इसके लिए इसका उपयोग करते हैं। अब है क्वेश्चन नंबर बयालीस कि पीतल के बर्तनों को कलई करते समय, बर्तन किसके हैं, पीतल के, कलई, ठीक है, कलई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआँ है। जब इसको कलई करते हैं तो गर्म होता है और गर्म करने से जो अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला जो धुआँ होता है वह क्या है, ठीक है, तो यह होता है अमोनिया और अमोनियम क्लोराइड से, देखिए अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का होता है ये धुआँ, किसका, अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का होता है। <clears throat> तो देखिए इसको हम यहाँ दे सकते हैं कि N H four C L, इसमें क्या होता है, गर्म जब करते हैं अमोनियम क्लोराइड तो ये, अ, N H three plus H C L दोनों मिलकर उजला धुआं के रूप में दिखाई देता है। ये जो दोनों है मिलके कैसा, उजला धुआं, ठीक है ना। आप कभी देखेंगे दुकान पे जाइए, कभी वहाँ पे, अ, जहाँ पे बर्तन की दुकान है वहाँ पे जाइएगा, आप देखिएगा कि जब वो लोग साफ सफाई करते हैं ना या कलई करते हैं तो उसमें कलई करते समय, ठीक है, जो, अ, गर्म बर्तन होता है सफाई में प्रयोग किए जाने से अमोनियम जो क्लोराइड चूर्ण है उससे धुआं जो भी निकलेगा वो कैसा निकलेगा, उजला धुआं निकलेगा। और किसमें क्या रहेगा, अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, जस्ते के एक आयतन भाग, जस्ते के एक आयतन भाग, देखिए आयतन भाग यहाँ पे कितना घनत्व दिया हुआ है, इकहत्तर सौ किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब को दो आयतन भाग तांबा, जस्ते का एक आयतन भाग है और तांबा का दो आयतन भाग है, इसका घनत्व नवासी सौ, अ, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब से मिलाने पर पीतल बनता है। देखिए घनत्व इसका दिया हुआ है और घनत्व इसका भी दिया हुआ है, दोनों को मिलाने से पीतल बनता है। तो पीतल का घनत्व कितना होगा, तो पीतल का घनत्व हो जाएगा तिरालीस, तिरासी सौ ग्राम, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है कि इसका एक ग्राम है तो इसका इकहत्तर सौ और इसका कितना है, दो भाग है तो इसका हो जाएगा नवासी सौ, ठीक है। तो दो है तो दो से गुणा कर देंगे तो ये अपना, अ, हो जाएगा सत्रह आठ और डबल जीरो, ठीक है। ये सत्रह आठ डबल जीरो और इसका, क्योंकि इसका दो भाग है तो दोनों को जोड़ेंगे, ठीक है। तो दोनों जोड़ने पे आपका हो जाएगा, अ, चौबीस नौ और डबल जीरो, ठीक है, चौबीस नौ डबल जीरो। देखिए तो ये दोनों जोड़ने पर, और देखिए इसमें क्या है, एक भाग इसका है, यानी कि एक भाग आयतन किसका है, जस्ता का, और दो भाग आयतन तांबा का, तो दोनों मिलकर दो को एक मिलकर कितना हुआ तीन, और इसमें तीन से हम भाग कर देंगे, जिससे तीन से भाग कर देंगे तो यही कट जाएगा, डिवाइड हो जाएगा तिरासी सौ से, यही तिरासी सौ, अ, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब इसका घनत्व हो जाएगा पीतल का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, अल्कोहलिक खमीर फर्मेंटेशंस का आखिरी उत्पाद क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, ethyl alcohol, यानी कि अल्कोहलिक खमीर का लास्ट जो प्रोडक्ट बनता है वह क्या होता है, वह इथाइल अल्कोहल। ठीक है, यहाँ पर अल्कोहल की बात हो रही है कि अल्कोहल का निर्माण होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए इस वीडियो में इतना ही। अब अब इस साइंस के हम अभी दो वीडियो और डालेंगे। इसका दो वीडियो और डालने के साथ ही जो BPSC लास्ट पैंसठवीं तक क्वेश्चन जो पूछा हुआ है साइंस का, ये सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे। ठीक है, और इतना ये क्वेश्चंस आप लोग कर लेंगे तो छाछठवीं में एकदम श्योर है कि जो छाछठवीं में आपका क्वेश्चन पूछता है लगभग साइंस से पूछेगा पच्चीस क्वेश्चन, बीस पच्चीस क्वेश्चन तक रहता है और मैक्सिमम तीस क्वेश्चन इसमें से ज़रूर आपको फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन इस बैक ईयर से ही मिल जाएगा। तो दोस्तों आप वीडियो को अच्छे से देखिए, ठीक है, रिवीजन कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, ताकि आप नेक्स्ट वीडियो जो मैं आप वीडियो यूट्यूब पे डालूं, ठीक है, तो आपको मिल जाए। ठीक है दोस्तों, सब्सक्राइब रहेगा तो तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप वीडियो को देखकर इसका लाभ ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।